चैनल्स में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम आपको नवीनतम और रोचक विषयों पर वीडियोस प्रदान करेंगे। हमारे चैनल पर रोचक जानकारी, शिक्षा, मनोरंजन और अन्य विभिन्न विषयों पर वीडियो उपलब्ध हैं। आप हमें सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।
आज हम देखेंगे JavaScript टिप्पणियां क्या होती हैं और इस्तेमाल कैसे किया जाता है।
JavaScript टिप्पणियों का उपयोग JavaScript कोड को समझाने और इसे अधिक पठनीय बनाने के लिए किया जा सकता है। वैकल्पिक कोड का परीक्षण करते समय निष्पादन को रोकने के लिए JavaScript टिप्पणियों का भी उपयोग किया जा सकता है। एकल पंक्ति टिप्पणियां सिंगल लाइन टिप्पणियां से शुरू होती हैं और पंक्ति के अंत के बीच के किसी भी पाठ को JavaScript द्वारा अनदेखा कर दिया जाएगा, निष्पादित नहीं किया जाएगा। यह उदाहरण प्रत्येक कोड पंक्ति से पहले एकल पंक्ति टिप्पणी का उपयोग करता है।
बहुपंक्ति टिप्पणियां बहुपंक्ति टिप्पणियां से शुरू होती है और पर समाप्त होती है और के बीच के किसी भी पार्ट को JavaScript द्वारा अनदेखा कर दिया जाएगा। यह उदाहरण कोड को समझाने के लिए एक बहुपंक्ति टिप्पणी, एक टिप्पणी ब्लॉक का उपयोग करता है।
निष्पादन को रोकने के लिए टिप्पणियों का उपयोग करना। कोड के निष्पादन को रोकने के लिए टिप्पणियों का उपयोग करना कोड परीक्षण के लिए उपयुक्त है। कोड लाइन के सामने जोड़ने से कोड लाइन एक निष्पादन योग्य लाइन से एक टिप्पणी में बदल जाती है। यह उदाहरण कोड लाइनों में से किसी एक के निष्पादन को रोकने के लिए का उपयोग करता है। कोड के निष्पादन को रोकने के लिए टिप्पणियों का उपयोग करना कोड परीक्षण के लिए उपयुक्त है। कोड लाइन के सामने जोड़ने से कोड लाइन एक निष्पादन योग्य लाइन से एक टिप्पणी में बदल जाती है। यह उदाहरण कोड लाइनों में से किसी एक के निष्पादन को रोकने के लिए का उपयोग करता है।
आज हम देखेंगे JavaScript वेरिएबल्स क्या होता है और इस्तेमाल कैसे किया जाता है।
JavaScript वेरिएबल्स वेरिएबल डेटा संग्रहीत करने के लिए कंटेनर हैं। JavaScript वेरिएबल्स को चार तरीकों से घोषित किया जा सकता है। खुद ब खुद संस्करण का उपयोग करना, लेट का उपयोग करना, स्थिरांक का उपयोग करना। इस पहले उदाहरण में x, y और z अघोषित चर हैं। पहली बार उपयोग किए जाने पर वे स्वचालित रूप से घोषित हो जाते हैं।
टिप्पणी उपयोग से पहले हमेशा वेरिएबल घोषित करना अच्छा Programming अभ्यास माना जाता है। उदाहरणों से आप अनुमान लगा सकते हैं।
X मान पाँच संग्रहित करता है, Y मान छह संग्रहित करता है, Z मान ग्यारह संग्रहित करता है। वार का उपयोग करने वाला उदाहरण।
टिप्पणी। वार कीवर्ड का उपयोग उन्नीस सौ पंचानवे से 2015 तक सभी JavaScript कोड में किया गया था। लेट और कॉन्स्ट कीवर्ड को 2015 में JavaScript में जोड़ा गया था। वार कीवर्ड का उपयोग केवल पुराने ब्राउज़रों के लिए लिखे गए कोड में किया जाना चाहिए। दो वेरिएबल प्राइस एक और प्राइस दो को कॉन्स्ट कीवर्ड के साथ घोषित किया गया है। ये स्थिर मूल्य हैं और इन्हें बदला नहीं जा सकता। वेरिएबल टोटल को लेट कीवर्ड के साथ घोषित किया गया है। कुल मूल्य बदला जा सकता है।
वार, लेट या कॉन्स्ट का उपयोग कब करें? एक, हमेशा वेरिएबल घोषित करें। दो, यदि मान नहीं बदला जाना चाहिए तो हमेशा कॉन्स्ट का उपयोग करें। तीन, यदि प्रकार नहीं बदला जाना चाहिए तो हमेशा कॉन्स्ट का उपयोग करें, सरणी और ऑब्जेक्ट। चार, यदि आप कॉन्स्ट का उपयोग नहीं कर सकते हैं तो केवल लेट का उपयोग करें। पाँच, यदि आपको पुराने ब्राउज़र का समर्थन करना आवश्यक है तो केवल वार का उपयोग करें।
बिल्कुल बीजगणित की तरह। बीजगणित की तरह चर भी मान रखते हैं। बीजगणित की तरह चर का उपयोग अभिव्यक्ति में किया जाता है। उपरोक्त उदाहरण से आप अनुमान लगा सकते हैं कि कुल गणना ग्यारह है। टिप्पणी। वेरिएबल मूल्यों को संग्रहीत करने के लिए कंटेनर हैं।
JavaScript पहचानकर्ता सभी JavaScript वेरिएबल्स को अद्वितीय नामों से पहचाना जाना चाहिए। इन विशिष्ट नामों को पहचानकर्ता कहा जाता है। पहचानकर्ता छोटे नाम जैसे x और y या अधिक वर्णनात्मक नाम आयु, योग, कुल आयतन हो सकते हैं। चर विशिष्ट पहचानकर्ता के लिए नाम बनाने के सामान्य नियम है। नामों में अक्षर, अंक, अंडरस्कोर और डॉलर चिन्ह हो सकते हैं। नाम एक अक्षर से शुरू होना चाहिए। नाम डॉलर और से भी शुरू हो सकते हैं, लेकिन हम इस ट्यूटोरियल में इसका उपयोग नहीं करेंगे। नाम के संवेदी हैं, y और y अलग-अलग चर हैं। आरक्षित शब्द जैसे JavaScript कीवर्ड का उपयोग नाम के रूप में नहीं किया जा सकता है। टिप्पणी JavaScript पहचानकर्ता के संवेदी होते हैं।
असाइनमेंट ऑपरेटर। JavaScript में समान चिन्ह खुश स्माइली एक असाइनमेंट ऑपरेटर है, न कि बराबर ऑपरेटर। यह बीजगणित से भिन्न है।
बीजगणित में निम्नलिखित का कोई अर्थ नहीं है। X x प्लस पाँच हालांकि JavaScript में यह बिल्कुल सही अर्थ देता है। यह x प्लस पाँच से x का मान निर्दिष्ट करता है। यह x प्लस पाँच के मान की गणना करता है और परिणाम को x में डालता है। X का मान पाँच से बढ़ जाता है। टिप्पणी। JavaScript में बराबर ऑपरेटर को की तरह लिखा जाता है।
JavaScript डेटा प्रकार। JavaScript वेरिएबल्स में 100 जैसी संख्याएं और जॉन डो जैसे टेक्स्ट मान हो सकते हैं। Programming में टेक्स्ट मानों को टेक्स्ट स्ट्रिंग्स कहा जाता है। JavaScript कई प्रकार के डेटा को संभाल सकता है, लेकिन अभी के लिए केवल संख्याओं और स्ट्रिंग्स के बारे में सोचें। स्ट्रिंग्स डबल या सिंगल कोट्स के अंदर लिखी जाती हैं। संख्याएं बिना उद्धरण चिन्हों के लिखी जाती हैं। यदि आप उद्धरण चिन्हों में कोई संख्या डालते हैं तो इसे एक टेक्स्ट स्ट्रिंग के रूप में माना जाएगा।
एक JavaScript वेरिएबल घोषित करना। JavaScript में एक वेरिएबल बनाना एक वेरिएबल को घोषित करना कहलाता है। आप वार या लेट कीवर्ड के साथ एक JavaScript वेरिएबल घोषित करते हैं। घोषणा के बाद चर का कोई मूल्य नहीं है, तकनीकी रूप से यह अपरिभाषित है। वेरिएबल को मान निर्दिष्ट करने के लिए बराबर चिन्ह का उपयोग करें। जब आप वेरिएबल घोषित करते हैं तो आप उसे एक मान भी निर्दिष्ट कर सकते हैं। नीचे दिए गए उदाहरण में हम कारनाम नामक एक वेरिएबल बनाते हैं और इसे वोल्वो मान निर्दिष्ट करते हैं। फिर हम आईडी डेमो के साथ HTML पैराग्राफ के अंदर मान को आउटपुट करते हैं। टिप्पणी। किसी स्क्रिप्ट की शुरुआत में सभी वेरिएबल्स घोषित करना एक अच्छा Programming अभ्यास है।
एक कथन अनेक परिवर्तन। आप एक स्टेटमेंट में कई वेरिएबल घोषित कर सकते हैं। स्टेटमेंट को लेट से शुरू करें और वेरिएबल्स को अल्पविराम से अलग करें। एक घोषणा कई पंक्तियों तक फैली हो सकती है।
मान अपरिभाषित। कंप्यूटर प्रोग्राम में वेरिएबल्स को अक्सर बिना किसी मान के घोषित किया जाता है। मान कुछ ऐसा हो सकता है जिसकी गणना की जानी है या कुछ ऐसा जो बाद में प्रदान किया जाएगा, जैसे उपयोगकर्ता इनपुट। बिना किसी मान के घोषित किए गए वेरिएबल का मान अपरिभाषित होगा।
इस कथन के निष्पादन के बाद वेरिएबल कार नाम का मान अपरिभाषित होगा।
JavaScript वेरिएबल्स को पुनः घोषित करना। यदि आप var के साथ घोषित JavaScript वेरिएबल को दोबारा घोषित करते हैं तो यह अपना मूल्य नहीं खोएगा। इन कथनों के निष्पादन के बाद भी वेरिएबल कारनेम का मान वोल्वो होगा। टिप्पणी: आप लेट या कॉन्स्ट से घोषित वेरिएबल को दोबारा घोषित नहीं कर सकते। यह काम नहीं करेगा। चलो कार नाम वोल्वो, चलो कार का नाम।
JavaScript अंकगणित। बीजगणित की तरह आप और प्लस जैसे ऑपरेटरों का उपयोग करके JavaScript चर के साथ अंकगणित कर सकते हैं। आप स्ट्रिंग्स भी जोड़ सकते हैं, लेकिन स्ट्रिंग्स को संयोजित किया जाएगा। टिप्पणी: यदि आप उद्धरण चिन्हों में एक संख्या डालते हैं तो शेष संख्याओं को स्ट्रिंग के रूप में माना जाएगा और संयोजित किया जाएगा।
JavaScript डॉलर साइन डॉलर। चूंकि JavaScript एक डॉलर चिन्ह को एक अक्षर के रूप में मानता है, डॉलर वाले पहचानकर्ता वैध चर नाम है। डॉलर चिन्ह का उपयोग JavaScript में बहुत आम नहीं है, लेकिन पेशेवर Programmer अक्सर इसे JavaScript लाइब्रेरी में मुख्य फ़ंक्शन के लिए उपनाम के रूप में उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए, JavaScript लाइब्रेरी jQuery में HTML तत्वों का चयन करने के लिए मुख्य फ़ंक्शन डॉलर का उपयोग किया जाता है। jQuery में P इसका अर्थ है सभी P तत्वों का चयन करें।
JavaScript अंडरस्कोर। चूंकि JavaScript अंडरस्कोर को एक अक्षर के रूप में मानता है, वाले पहचानकर्ता वैध चर नाम हैं। JavaScript में अंडरस्कोर का उपयोग करना बहुत आम नहीं है, लेकिन पेशेवर Programmer के बीच इसे निजी, छिपे हुए वेरिएबल के उपनाम के रूप में उपयोग करने की परंपरा है।